नमस्कार दोस्तों, Ultimate Health and Home Remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। Ultimate Health and Home Remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों, अगर आप लोगों को अपना वेट जो है वो लूज़ करना है और आप लोगों को चाहिए है एक ऐसा workout प्लान जो आप लोगों के लटकते हुए पेट को या मोटापे को कम कर दे, तो ये workout प्लान आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है, जो आप लोगों के लिए Ultimate Health and Home Remedies लाई है। इससे आप लोगों के बहुत सारे पसीने निकलने वाले हैं और आप लोगों की बहुत सारी कैलोरी बर्न होने वाली है। साथ ही आप लोग खुश भी रहेंगे क्योंकि ये सभी workout आप लोगों के लिए बहुत अच्छे हैं। और वेट कब घट जाएगा, वेट कब कम हो जाएगा, आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा। अगर आप लोगों का वेट बहुत अधिक बढ़ गया है तो ये जो सभी Ultimate Health and Home Remedies के workout प्लान जो है आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है, जो आप लोगों का बढ़ता हुआ वेट कम करने में बहुत अधिक हेल्प आप लोगों की करेगा। तो अगर आप लोग चाहते हैं वेट को कम करना और एक्सरसाइज करना तो आज से ही शुरू कर दीजिए और इन सभी workout प्लान को डे वाइज डे जो है आप लोग देखिए। ये सभी workout प्लान जो 7 डेज़ workout प्लान मैं आज आप लोगों को बता रहा हूँ वो आप लोगों को फोकस करना है और उनके जो फ़ायदे हैं वो भी आप लोग देख लीजिएगा कि कौन कौन से फ़ायदे किस कौन सी चीज़ों से मिलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग मंडे यानी कि सोमवार की। उसमें आप लोगों को 45 मिनट फास्ट वॉकिंग करनी है, यानी कि तेज़ तेज़ चलना है, 45 मिनट तक तेज़ तेज़ चलना है। और साथ ही आप लोगों को जब आप लोगों के 45 मिनट पूरे हो जाएं तब आप लोग जो है रोप स्किपिंग करें, जितनी आप लोगों से हो सके उतनी। कुछ देर के लिए रोप स्किपिंग करने के बाद आप लोग जो है अपने काम पर स्केड्यूल कर सकते हैं। बस इतना ही आप लोगों को सोमवार को करना है। 45 मिनट फास्ट वॉकिंग से आप लोगों का जो कार्डियो है वो तो मजबूत होगा ही, लेकिन साथ ही आप लोगों के पूरा जो शरीर का जो वार्म अप है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। साथ ही पूरे शरीर का workout भी आप लोगों का हो जाएगा। तो 45 मिनट की फास्ट वॉकिंग करने से आप लोगों की जो रूटीन है वो स्टार्ट हो जाएगा आप लोगों का। साथ ही आप लोग करेंगे रोप स्किपिंग। रोप स्किपिंग एक बहुत अच्छा workout है जो कि आप लोगों के टोटल कैलोरी यानी कि टोटल बॉडी फैट को रिड्यूस करने में आप लोगों की हेल्प करता है। तो जिनको ब्रैस्ट फैट करना है प्लीज़ वो जो है अपने कपड़ों को टाइट पहन लें, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो महिलाओं को होती है। अब बात करते हैं हम लोग ट्यूसडे को 15 मिनट वॉकिंग और प्लस 15 मिनट रनिंग आप लोगों को करनी है। 15 मिनट वॉकिंग का मतलब है 15 मिनट तो आप लोग चल ही सकते हैं, नॉर्मल चलना है आप लोगों को, फास्ट वॉकिंग नहीं करनी है, नॉर्मल आप लोग चल सकते हैं। दूसरा है प्लस 15 मिनट रनिंग। इसमें रनिंग में आप लोग जॉगिंग शामिल कर सकते हैं। और साथ ही मैं ये कहूँगा कि रनिंग जब आप लोग कर रहे हैं तो आप लोग थोड़ा देर तक चलिए, थोड़ा देर तक चलिए, फिर रनिंग आप लोग कीजिए, थोड़ा देर तक चलिए फिर रनिंग करिए। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है 15 मिनट वॉकिंग और 15 मिनट रनिंग का ट्यूसडे के दिन, इसमें आप लोगों को क्या करना है, थोड़ा देर आप लोग चल लेंगे, जैसे कि आप लोग 30 सेकंड तक आप लोग चले, नॉर्मल चलिए, या 1 मिनट तक आप लोग चले, उसके बाद थोड़ा सा दौड़ ले।
तेज़ी से। उसके बाद में फिर रुक जाएं, फिर आप लोग जो है मिनट जो है वो आप लोग काउंट करते रहें। तो वॉकिंग और रनिंग का जो मिश्रण है वो आप लोग ट्यूसडे के दिन करें, जिससे बहुत सारी कैलोरी बर्न होगी और मेटाबॉलिक रेट भी इंक्रीज हो जाएगी। अब बात करते हैं बुधवार की। बुधवार के दिन आप लोगों को 15 मिनट की तो रनिंग करनी है और 20 हाई जंप्स करने हैं। सबसे पहले आप लोग करें 15 मिनट की रनिंग। जब आप लोग रनिंग करेंगे तो आप लोग देखिएगा नॉर्मल रनिंग करनी है आप लोगों को, और उसके बाद में जॉगिंग। ध्यान रखिएगा रनिंग प्लस वॉकिंग आप लोगों को आप लोग इसमें कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि 15 मिनट की रनिंग मैंने लिख दिया तो 15 मिनट से लगातार दौड़ रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। नॉर्मल आप लोग रनिंग करें, जब भी थक जाएं तब रुक जाएं। उसके बाद में जब 15 मिनट पूरे कंप्लीट हो जाए तब आप लोग जो है 20 हाई जंप्स लगाकर अपने काम में आप लोग जा सकते हैं। तो 20 हाई जंप्स से आप लोगों का कार्डियो बहुत ज़्यादा मजबूत होगा, जो बेली फैट है वो बहुत जल्दी रिड्यूस हो जाएगा, मेटाबॉलिक रेट बहुत जल्दी इंक्रीज हो जाएगी, और साथ ही आप लोगों की जो थाइज मसल्स हैं वो भी, जो सेल्यूलाइट है वो भी कम हो जाएगा। अब आता है थर्सडे। थर्सडे के दिन आप लोग जो है 60 मिनट वॉकिंग करें, लगातार 60 मिनट तक आप लोगों को पैदल चलना है, 1 घंटा आप लोगों को बिताना है इसमें। और उसके बाद में आप लोगों को करना है रोप स्किपिंग, यानी कि आप लोग 2-3 मिनट तक रोप स्किपिंग जो है वो कर सकते हैं। तो थर्सडे के दिन यानी कि गुरुवार के दिन आप लोग ऐसा काम कर सकते हैं। और वॉकिंग जो है मैंने उसमें टाइमिंग जो है आप लोगों का इंक्रीज़ कर दिया है, जिससे आप लोगों की जो कैलोरीज हैं वो ज़्यादा जो है बर्न आउट हो जाएंगी। तो थर्सडे के दिन ऐसा करें। अब आता है फ्राइडे। फ्राइडे के दिन आप लोगों को अपनी हड्डियों को मजबूत भी करना है। जाहिर सी बात है रनिंग से जो है वो total body calorie burn out होगा, लेकिन साथ ही आप लोगों का हो सकता है कि आप लोग ठीक तो हो जाए लेकिन मसल्स मास को भी बढ़ाना होता है, जिससे आप लोगों की मसल्स मजबूत रहें, हड्डियाँ मजबूत रहें। तो उसके लिए आप लोग क्या करें, 15 मिनट की तो रनिंग कर लीजिए और वेट लिफ्टिंग कर लीजिए कुछ देर। तो वेट लिफ्टिंग से क्या होगा, हड्डियाँ मजबूत रहेंगी, मसल्स मास बन पाएगा, एप्स बन पाएंगे आप लोगों की। दोबारा से वेट गेन जो है, जैसे ही आप लोग छोड़ते हैं इन सभी चीज़ों को तो दोबारा से वेट गेन होने लगता है, तो साथ ही उसको भी कम करने में आप लोगों की मदद करेगा, क्योंकि मसल्स मास बनने लगेगा वेट लिफ्टिंग से, तो आप लोगों का एंड्योरेंस भी बढ़ने लगेगा साथ ही साथ। तो फ्राइडे कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं सैटरडे की, यानी कि शनिवार की। इसमें आप लोग 60 मिनट वॉकिंग करें और 15 मिनट रनिंग करें। तो इसमें आप लोगों को क्या फ़ायदा मिलेगा कि वॉकिंग से तो आप लोगों को नॉर्मल वार्म अप हो ही जाएगा, 1 घंटे तक करेंगे तो। उसके बाद में 15 मिनट आप लोगों को रनिंग करना है। तो इसमें मेरा कॉम्बो आप लोग जोड़ सकते हैं, वही वॉकिंग और रनिंग का कॉम्बिनेशन। कुछ देर, ज़्यादा देर तक आप लोग वॉक कर लीजिए और कुछ देर तक आप लोग रनिंग कर लीजिए, तो आप लोगों का 75 मिनट पूरा हो जाएगा इससे। अब बात करते हैं संडे की, यानी कि रविवार की। तो 15 मिनट की वॉकिंग कर लीजिए स्टार्टिंग में, और उसके बाद में योगा के कुछ स्ट्रेचेस हैं जिसे आप लोग कर सकते हैं, जो आप लोगों की मर्जी हो। जैसे कि फॉरवर्ड बैंड है, आप लोग कर सकते हैं फॉरवर्ड बैंड को भी, जिससे आप लोगों का बेली फैट रिड्यूस होता है, थाई फैट रिड्यूस होता है। कुछ स्ट्रेचेस हैं जो आर्म्स के हैं, जिसमें आप लोग जो हैं शोल्डर का स्ट्रेचेस कर सकते हैं, आर्म्स के स्ट्रेचेस कर सकते हैं, बेली स्ट्रेचेस आप लोग कर सकते हैं, थाई स्ट्रेचेस आप लोग कर सकते हैं।
आर्म पिट स्ट्रेचेस भी आप लोग कर सकते हैं, जैसा कि वीडियो स्क्रीन पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो ये सभी workout आप लोग करेंगे तो आप लोगों की बॉडी हेल्दी रहेगी, वेट जो है वो कब लूज हो जाएगा पता भी नहीं चलेगा। साथ ही कोबरा पोज भी आप लोग स्ट्रेचेस में शामिल कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और साथ ही मैं ये कोशिश करूँगा और ये दुआ भी करूँगा कि आप लोग हेल्दी रहें। रिक्वेस्ट करूँगा कि सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।